नमस्कार। नया काम शुरू जब आप करते हैं तो किन बातों का ध्यान रखें, कैसे शुरू करें नया काम कि 100 परसेंट आपको सफलता मिले। कुंडली में वो कौन से संयोग होते हैं जब व्यक्ति नया काम शुरू करता है। आमतौर पर कुंडली में बृहस्पति की महादशा हो, अंतर्दशा हो या प्रत्यंतर दशा हो, या फिर शुक्र की महादशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा हो, यानी गुरु और शुक्र की दशा चल रही हो तो नया काम शुरू होने की संभावना बनती है। गोचर से गुरु और शनि दोनों मजबूत हो जाए तो भी नए काम की शुरू होने की संभावना बन जाती है। ऐसा भी देखा गया है कि साढ़े साती जब उतर जाती है तब उतरने के तुरंत बाद जीवन थोड़ा बेहतर होता है और वहाँ से नया काम शुरू हो जाता है। कुंडली में जो भाग्य का मालिक है, भाग्येश है, जो सातवें खाने का मालिक है, सप्तमेश है, इनकी दशा चलने से भी नया काम शुरू होता है, व्यक्ति नया काम शुरू करता है। नया काम शुरू करने में किन बातों का ध्यान रखा जाए? उस दिन आप दिन, समय, स्थान का सही चुनाव करें। कुंडली से चंद्रमा का बल, तारा का बल, यानी उस दिन के नक्षत्र की पोजीशन क्या है, उस दिन के नक्षत्र की चंद्रबल और तारा बल मजबूत होना चाहिए। काम के हिसाब से नक्षत्र का चुनाव करें, नहीं तो राशियों के हिसाब से दिन का चुनाव करें। उस दिन से संबंधित शुभ वस्तु खाकर काम की शुरुआत करें या जो काम करने जा रहे हैं उससे संबंधित वस्तु खाकर शुरुआत करें कार्य की, तो आपको बहुत सफलता मिलेगी। राशि के हिसाब से अगर आप विशेष दिन विशेष काम की शुरुआत करेंगे तो विशेष सफलता मिलेगी। अब जैसे मेष राशि है तो आप गुरुवार के दिन नए काम की शुरुआत करें पीली सरसों खाकर। वृष राशि वाले शनिवार के दिन नई काम की शुरुआत करें घी खाकर। मिथुन राशि वाले शुक्रवार के दिन नए कार्य की शुरुआत करें दही खाकर। कर्क राशि वाले मंगलवार के दिन नए कार्य की शुरुआत करें गुड़ खाकर। और सिंह राशि वाले रविवार के दिन पान का पत्ता खाकर नए कार्य की शुरुआत करें। कन्या राशि वाले बुधवार के दिन धनिया खाकर नया कार्य की शुरुआत करें। तुला राशि वाले शुक्रवार के दिन दही खाकर नए कार्य की शुरुआत करें और वृश्चिक राशि वाले रविवार के दिन पान का पत्ता खाकर नए कार्य की शुरुआत करें। धनु राशि वाले गुरुवार के दिन पीली मिठाई खाकर नए कार्य की शुरुआत करें। मकर राशि वाले सोमवार को दही चीनी खाकर और कुंभ राशि वाले शनिवार के दिन देसी घी का खाकर नए कार्य की शुरुआत करें। मीन राशि वाले बुधवार के दिन नए कार्य की शुरुआत करें धनिया खाकर। अब हम आपको बता रहे हैं, अगर आपको अपनी राशि का पता नहीं है और आप नया काम शुरू करना चाहते हैं तो आप काम के हिसाब से शुभ दिन का चुनाव करें, कर सकते हैं। और राशि की जानकारी नहीं है तो उससे संबंधित ग्रह के दिन भी आप काम की शुरुआत कर सकते हैं। अब जैसे खाने पीने से संबंधित काम अगर आप शुरू करना चाह रहे हैं, जल से संबंधित कार्य, तो फिर आप सोमवार के दिन नया काम शुरू करें, ये खाने पीने संबंधित, तो बेहतर होगा। मंगलवार के दिन आप ज़मीन, मकान और निर्माण का काम करना चाहते हैं तो आप मंगलवार के दिन करें, बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। धन का लेन देन है या फिर शेयर बाजार का काम आप शुरू करना चाहते हैं, सलाह देने का काम शुरू करना चाहते हैं, तो फिर बुधवार का दिन आपके लिए बेहतर होगा। अगर आप शिक्षा, धार्मिक कार्य या फिर अनाज का काम करना चाहते हैं तो बृहस्पतिवार का दिन आप शुरू करें, बहुत अच्छा रहेगा। आप सौंदर्य प्रसाधन, कपड़ा, रसायन और औषधि का काम शुरू करना चाहते हैं तो शुक्रवार के दिन आपके लिए बहुत बेहतर होगा। आपको बता रहे हैं कि किस दिन कौन सा काम आप कर सकते हैं बेहतर परिणाम के लिए। अब हम आपको बताते हैं, आप अगर लंबे समय तक जो काम आपको चलाना है, चाहे वो नौकरी हो, तो आप लंबे समय तक चलने वाला काम शनिवार के दिन आप शुरुआत करें, बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप लकड़ी का काम, पद ग्रहण का काम, अस्पताल का काम या कोई सरकारी काम हो तो आप रविवार के दिन अगर इसका शुरुआत करें तो बहुत अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे, रिजल्ट आपको मिलेंगे। तो हमने आपको आज जानकारी दी, आप नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो किन बातों का ध्यान रखें। आपको आपकी अगर कुंडली नहीं है, सिर्फ आप अपने नाम से राशि निकालते हैं तो राशि के अनुसार भी आप काम की शुरुआत कर सकते हैं, या फिर आपको अपनी राशि की भी जानकारी नहीं है तो काम के हिसाब से आप दिन के का चुनाव करें और उस दिन शुरुआत करें, बहुत अच्छे परिणाम आपको प्राप्त होंगे। आप इन चीज़ों को अपनाएं लाइफ में और अपने कार्य को बेहतर करें। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो की जानकारी प्राप्त करने के लिए आइकॉन का बटन दबाएं। Thank you.